Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, ईएसआईसी सर्टिफिकेट के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। जिन कैंडिडेट को mbbs bds में admission लेना है ईएसआईसी कोटा के तहत, तो उनको अभी सर्टिफिकेट बनवाना जरूरी है। अभी कौन-कौन से कैंडिडेट ईएसआईसी कोटा के तहत admission ले सकते हैं, कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है और इस सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कैसे करना है, mbbs bds में ईएसआईसी कोटा के तहत किस प्रकार से admission लेना है और ईएसआईसी की कैटेगरी वाइज Cutoff क्या रह सकती है, इस विषय पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो ईएसआईसी की वेबसाइट है E S I C dot G O V dot in है। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर विजिट करेंगे, इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ईएसआईसी के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो जिन कैंडिडेट्स के पेरेंट्स का ईएसआईसी के तहत इंश्योरेंस डिटेक्ट होता है, वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। इंडिया में 11 ईएसआईसी की medical college हैं जिनके अंडर mbbs bds admission होता है आईपी कोटा के तहत। तो इसमें एक डेंटल कॉलेज है जिसमें 28 सीट्स हैं और mbbs की आईपी कोटा के तहत 437 सीट्स हैं इस साल के लिए। तो इसमें वो कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिनके पेरेंट्स का ईएसआईसी इंश्योरेंस डिटेक्ट होता है। अब इसमें हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी medical college हैं जो ईएसआईसी के अंडर आती हैं। मैं आपको बता दूं कि आप अपने पेरेंट्स से एक बार कंफर्म कर लें क्या उनका ईएसआईसी के तहत इंश्योरेंस डिटेक्ट होता है। अगर उनका ईएसआईसी के तहत इंश्योरेंस डिटेक्ट होता है तो उनके पास ईएसआईसी का पहचान कार्ड होगा और आप हॉस्पिटल से सारे बेनिफिट्स ले रहे होंगे ईएसआईसी हॉस्पिटल से। तो जिन कैंडिडेट्स के पास, जिनके पेरेंट्स के पास आईपी का पहचान कार्ड है, यानी कि उन्हें आईपी कहा जाता है, इंश्योरेंस पर्सन कहा जाता है, तो पहचान कार्ड है और उनका इंश्योरेंस डिटेक्ट होता है, तो वो सारे कैंडिडेट ईएसआईसी का बेनिफिट ले सकते हैं। अब जो ईएसआईसी के 11 medical college है, इनमें जो mbbs की सीट्स हैं वो 437 सीट्स हैं। इसके अलावा एक ईएसआईसी का डेंटल कॉलेज है गुलबर्गा में, तो उसमें 28 सीट्स हैं। एक बार mbbs की कॉलेज वाइज seat देखें, फरीदाबाद में 43 सीट्स हैं, जोका कलकत्ता में 65 है, चेन्नई में 25 सीट्स हैं, बेंगलोर में 56 सीट्स हैं, गुलबर्गा कर्नाटका में 56 सीट्स हैं, हैदराबाद संतनगर 43 सीट्स हैं, राजस्थान अलवर 20 सीट्स हैं, इसमें पटना में 35 सीट्स हैं, 20 सीट्स तमिलनाडु कोयम्बटूर में है और मंडी में 36 seat है और इसमें कोलाम में 38। तो टोटल mbbs की 437 सीट्स हैं जिनमें ईएसआईसी के तहत admission होगा mbbs bds के लिए। अब इसमें बात करते हैं कि जो 11 mbbs की कॉलेज हैं और एक डेंटल कॉलेज है गुलबर्गा में, उनमें कितने प्रकार का कोटा होता है? तो इनमें तीन प्रकार का कोटा होता है। सबसे पहले होता है all india quota, जिसमें 15 परसेंट सीट्स आती हैं। इसमें किसी भी स्टेट का कोई भी कैंडिडेट admission ले सकता है। इसमें कोई ये जरूरी नहीं है कि वो आईपी कैंडिडेट होना चाहिए, उसका इंश्योरेंस कटना चाहिए, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। इसमें ऑल इंडिया के लिए कोई भी कैंडिडेट किसी भी स्टेट का admission ले सकता है, ये डोमिसाइल फ्री है। इसके बाद में दूसरा कोटा होता है state quota. जिस स्टेट में ये ईएसआईसी के कॉलेज सिचुएटेड होते हैं उस स्टेट के लिए state quota इसमें अवेलेबल होता है। और तीसरा कोटा होता है आईपी कोटा, जिसे इंश्योर्ड पर्सन कोटा कहा जाता है, जो ईएसआईसी के तहत आते हैं। और मैंने आपको बताया जिनका ईएसआईसी के तहत इंश्योरेंस डिडक्ट होता है वो इस कोटा के तहत सीटें ले सकते हैं। ये 437 सीट्स में admission ले सकते हैं। अब इसका एक बार हम इंफॉर्मेशन बुलेटिन देख लेते हैं, इसमें इसका admission का नोटिस देख लेते हैं। तो आप इसकी वेबसाइट से इसका admission का नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें एनेक्सर भी दिए गए हैं, एफिडेविट भी दिए गए हैं, तो वो आप प्रिंट करवा सकते हैं वहां से। अब हम बात करेंगे कि इसके लिए apply कैसे करना है। जो इंश्योर्ड पर्सन है, उनके बच्चे हैं जिनका इंश्योरेंस करता है, वो apply कैसे करेंगे। तो इसका apply करने के लिए E S I C dot G O V dot in की वेबसाइट पर आपको विजिट करना है, जो मैंने आपको वेबसाइट बताई है। तो उस पर जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करेंगे, ओटीपी आएगा आपके मोबाइल में। जो मोबाइल इंश्योर्ड पर्सन का ईएसआईसी डाटाबेस में दे रखा है उसी पर ये ओटीपी आएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि ये ईएसआईसी का आपको लिंक कहां मिलेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए। तो इसमें सबसे पहले स्क्रॉल करता हुआ मिलेगा आपको, ऊपर ही ऊपर स्क्रॉल मिलेगा, यहां पर आप क्लिक here to apply पर क्लिक करके भी कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे क्विक लिंक्स में वार्ड ऑफ आईपी सर्टिफिकेट का यहाँ ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करके कर सकते हैं इसमें। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको आईपी का जो पहचान कार्ड है उसका नंबर देना है, इसके बाद में नीट का रोल नंबर देना है और मोबाइल नंबर देना है और आगे सबमिट करना है। आपने आगे जो भी डिटेल्स पूछी जाएंगी वो सबमिट करनी है, इसमें अपनी पर्सनल डिटेल इसमें देनी है। अभी आपको इसमें डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने हैं, तो पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ आईपी वार्ड का, यानी कि कैंडिडेट का जो नीट का एग्जाम दे रहा है उसका आईपी का फोटो होना चाहिए वार्ड्स का। इसके बाद में आईपी का खुद का जिसका इंश्योरेंस करता है, यानी कि स्टूडेंट के पेरेंट्स का भी फोटो देना है यहाँ पर। डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट देना है, स्टूडेंट का एडमिट कार्ड देना है। इसमें दो आपको एफिडेविट देने हैं, एक तो फीमेल कैंडिडेट के लिए, अगर फीमेल कैंडिडेट है, मेल कैंडिडेट है तो ये एफिडेविट देने की जरूरत नहीं है। एक आईपी का ये अपना एफिडेविट देना है, ये एनेक्सर 4 और 5 में आपको आगे मिल जाएगा। इसके बाद में ये सर्टिफिकेट जो सिस्टम जनरेटेड सर्टिफिकेट है, ये आप कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ये आपका सर्टिफिकेट बनाएगा, वहाँ से आपको ये डाउनलोड करना है इसकी वेबसाइट से। अब आपको जो लिंक है, ये जो मैंने आपको अभी लिंक बताया है, ये सेवनटीन्थ मई 23 तक एक्टिवेट रहेगा। यानी कि जिन कैंडिडेट्स को आईपी के तहत admission लेना है वो सेवनटीन्थ मई से पहले पहले यहाँ पर registration करवा दें यहाँ पर। इसके बाद में सर्टिफिकेट लेना है 19 मई 2023 तक। अब इसका प्रोसेस क्या रहेगा, जैसे ही आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे, एक सिस्टम जनरेटेड प्रिंट आउट निकलेगा, वो प्रिंट आउट उसके साथ में डॉक्यूमेंट्स लगा करके आपको रीजनल ऑफिस में डिपॉजिट करना है। जहां आपका रीजनल ऑफिस है ईएसआईसी का, उसमें डिपॉजिट करना है ये सारे डॉक्यूमेंट्स। वहां कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा ये सर्टिफिकेट बनवाया जाएगा और ये सर्टिफिकेट आप नाइनटीन्थ मई तक आप ले सकते हैं यहां से, उस ऑफिस से। उसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं, एक्सेप्ट हुआ, रिजेक्ट हुआ, क्या हुआ। आप इसका पासवर्ड आपका जो है वो इस वेबसाइट से आप इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप सर्टिफिकेट बनवाना है आपको। सर्टिफिकेट बनवाने के लिए फिर से बता देता हूं, आपको E S I C dot G O V dot in की वेबसाइट पर विजिट करना है। इसके बाद में लिंक पर क्लिक करना है, इसके बाद लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में सारी डिटेल आपने फिल करनी है। फिल करने के बाद में फॉर्म को सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद जो प्रिंट आउट निकलेगा उस प्रिंट आउट के साथ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगा करके आपको रीजनल ऑफिस में डिपॉजिट करना है। रीजनल ऑफिस से में कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा आपका सर्टिफिकेट बनाया जाएगा आईपी का, और वो सर्टिफिकेट आपके लिए counseling में काम आएगा। इतनी सी कार्रवाई आपको counseling से पहले करवा लेनी है, सर्टिफिकेट पहले ही बनवा लेना है। इसके बाद में आपको अब admission कैसे लेना है mbbs bds के लिए, तो नीट का रिजल्ट आ जाने के बाद में एमसीसी की जब counseling होगी तो ये ईएसआईसी की जो counseling करवाई जाती है वो एमसीसी द्वारा ही करवाई जाती है। तो एमसीसी की जब counseling स्टार्ट होगी तो वहां आपको registration करना है। तो आपका अगर ईएसआईसी का सर्टिफिकेट बन गया है तो वहां आपको ईएसआईसी के लिए अलग से कोई डिटेल नहीं देनी है, आपने सिंपली registration कर देना है एमसीसी की वेबसाइट पर। तो जैसे ही आप एमसीसी की वेबसाइट पर registration करेंगे और ईएसआईसी के तहत आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है तो आपको ईएसआईसी के कॉलेज चॉइस फिल करते समय शो होंगे। ईएसआईसी के कॉलेज चॉइस फिल करते समय शो होंगे, आप तब चॉइस फिल करके admission ले सकते हैं उसमें। ये सारा एमसीसी की counseling में होगा, ये सारा का सारा। अब इसकी जो ट्यूशन fees है 24,000 है, इसमें आपको 5,000 सिक्योरिटी डिपॉजिट करना है। हॉस्टल चार्जेज, मैस सिक्योरिटी वगैरह जो 10,000 के नियर बाई पर मंथ इसमें आते हैं, per year, sorry per year इसमें आते हैं तकरीबन। ये आपको मैं लमसम बता रहा हूँ हॉस्टल वगैरह का। इसके बाद में जो इसकी एलिजिबिलिटी है उसका एक Cutoff डेट है। Cutoff डेट का मतलब यह है कि जो कैंडिडेट्स जिनके पेरेंट्स 30 सितंबर 2022 से पहले इसका बेनिफिट ले रहे हैं, उससे पहले उन्होंने इंश्योरेंस करवा रखा है वो इसके लिए एलिजिबल है। यानी कि 30 सितंबर 2022 के बाद जिनका इंश्योरेंस डिटेक्ट होता है वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है, उसके पहले वाले कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है। इसमें एज की भी एक Cutoff डेट है, वो 21 ईयर्स है। अगर जिन कैंडिडेट का 15 अप्रैल 23 तक 21 ईयर्स कंप्लीट है वो कैंडिडेट एलिजिबल है। अगर जिनका 15 अप्रैल 23 के बाद 21 ईयर से ज्यादा हो रहा है तो वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है। अब ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो admission के टाइम में आपको जरूरत होगी, वो लेके जाने। ईएसआईसी का पहचान कार्ड है, डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट है, आधार कार्ड की कॉपी है, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट है, एडमिट कार्ड है, रिजल्ट है, आईपी सर्टिफिकेट है, एससी एसटी या ईडब्ल्यूएस अगर इसमें आप एलिजिबल हैं इसके लिए तो ये सर्टिफिकेट और एफिडेविट देनी है दो। अगर फीमेल कैंडिडेट है तो एनेक्सर 4 की एफिडेविट लगेगी, अगर आई, इसके अलावा आईपी के लिए एनेक्सर 5 की एफिडेविट लगेगी इसमें। तो इस प्रकार से आप इसमें admission ले सकते हैं आईपी कोटा के तहत। अब इसकी Cutoff क्या रह सकती है, तो इसकी काफी कम Cutoff रहती है mbbs के लिए। यूआर कैटेगरी की 530, ईडब्ल्यूएस के लिए 510, ओबीसी के लिए 520, एससी के लिए 350 और एसटी के लिए 200 Cutoff रह सकती है। बाकी मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जो Cutoff होती है वो पेपर के डिफिकल्टी लेवल पर डिपेंड करेगी, लेकिन अगर पेपर 22 जैसा ही रहा तो इतनी Cutoff रह सकती है इस साल के लिए। तो ये जानकारी थी कि आपको कैसे सर्टिफिकेट बनाना है। एक बार फिर मैं आपको समराइज करवा देता हूं कि आपको क्या करना है। तो जिन कैंडिडेट्स के पेरेंट्स का ईएसआईसी के तहत इंश्योरेंस डिटेक्ट होता है, जिनके पास ईएसआईसी का पहचान कार्ड है, वो ईएसआईसी कोटा के तहत admission ले सकते हैं 437 mbbs seat पर और 28 bds seat पर admission ले सकते हैं। ये रह गई इनकी एलिजिबिलिटी। और जिनका सर्टिफिकेट, जिनका registration 30 सितंबर 2022 से पहले है वो ले सकते हैं, और जिनकी एज 15 अप्रैल 2023 से पहले 21 इयर्स यानी कि इस डेट से 20 इयर्स तक के कैंडिडेट admission ले सकते हैं। इसके बाद अगर जिसकी 21 ईयर से ज्यादा एज है वो बेनिफिट नहीं ले सकते। इसका सर्टिफिकेट बनवाने के लिए सिंपल से आपको ईएसआईसी की वेबसाइट पर ऑनलाइन अप्लाई करना है, वहां फॉर्म फिल करना है और जो प्रिंट आउट निकलेगा उसका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ में अपने रीजनल ऑफिस में डिपॉजिट करना है, वहां से सर्टिफिकेट जारी करवाना है। और जब रिजल्ट आ जाएगा नीट का, एमसीसी की वेबसाइट पर आपको एमसीसी की counseling के लिए registration करना है और चॉइस फिल करके admission ले लेना है। ये सारी जानकारी थी ईएसआईसी के बारे में। बाकी इस प्रकार की अपडेट्स हमारे चैनल द्वारा दी जाती हैं हर समय। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।